जो कोई सोच नहीं सकता, जिनकी सोच में नहीं आता, वो काम ये पिछले साड़े चार वर्षों में, हमने उनके नेतरूतों में यहां पे होते हुए देखा है, हर चीज में, हर स्टेप उनसे सीखते हुए ये पारलमेंट ने आगे कदम बढ़ाया है, पर G20 जिस तरीके से हम लोगों से वहां के, NRI से, तो बोलते हैं, जब हम उनसे बात करते हैं, यह जो कोई सोच नहीं सकता, जिनकी सोच में नहीं आता, वो काम ये पिछले साड़े चार वर्षों में, हमने उनके नेतरूतों में यहां पे होते हुए देखा है, 370 हो, या महिलाओं को घर देने के विशेह में हो, हर चीज में, हर स्टेप उनसे सीखते हुए, यह पारलमेन ने आगे कदम बढ़ाया है, सर, G20 का भी मौका, इस देश को पहली बात, G20 तो होती होगी बहुत सारी चीजों में, मोदी जी ने सिखाया कि स्मार्ट इंडिया कैसे बनना है, स्मार्ट इंडिया क उधारन बहुत सारे मोदी जी के द्वारा हम देश वास्रियों ने, हम जैसे युवकों ने सीखा है, पर G20 जिस तरीके से हमारे देश को पहली बार मौका मिला, उसका अगर क्रेडिट किसको जाता है, या किसका योगदान सबचे जाता है, तो वो पावरफुल हमारे प्रा प्राइम मिनिस्टर जी ने किया, उनका आवाज, उनका नाम हर एक कोने में है, तो मुझे लगता है, उनका दिल से धन्यवाद करूंगे और इस पारलमेंट में जितने भी सीनियर, हमारे पारलमेंटेरियन है, मंत्री रहे हुए, सभी मेंबर्स है, सबका आशिरवाद हम जैसे नए नियू कमर, नियू पारलमेंटेरियन को मिलते रहा हैं ये पिछले अगर हमने पहला कदम रखना सिखा इस पारलमेंट में, तो मुझे लगता हमारे सीनियरों ने हम लोगों को आगे स्टेप बढ़ाएं